बेटे के लिए छोटे कमरे को सिस्टमैटिक करना मुश्किल हो रहा है। केवल बीच में बेड रखा जा सकता है, लेकिन अलमारी नहीं रखी जा सकती है। इसके अलावा कोने में एक स्टडी डेस्क है, जिस कारण सिर्फ एक पतला सा गली बची है और समय के साथ कचरा जमा हो जाता है। इसलिए वे बाप ने पहली फुर्सत में इन सभी को तोड़ देते हैं। उसके बाद हम कमरे के कोने में एक मजबूत बेड फ्रेम बनाएंगे, जिसके ऊपर एक बहुत ही मुलायम गद्दा रखेंगे, जिसमें सोने से अच्छे नींद आती है और दीवार खोदकर एक छोटा सा होल बनाएंगे। फिर बेड के पिछले हिस्से में एक स्टोरेज अलमारी बनाएंगे। इसके ऊपर जिप्सम बोर्ड से एरिया को डिवीजन करेंगे और बाएं ओर व्हाइट बोर्ड पर वॉलपेपर लगाएंगे। बेड के आगे स्टेप बनाएंगे, जिसमें दराज भी लगी है। बिस्तर के पास एक डबल साइड अलमारी बनाएंगे, जिसमें बच्चों के खिलौने को रखी जा सकती है और नीचे मोबाइल भी चार्ज करी जा सकती है और दीवार में लाइनर लाइट लगाएंगे, जिससे कमरा खूबसूरत दिखेगा। साइड के दीवार में एक सिंपल अलमारी बनाएंगे, जिसमें बच्चों के कपड़े को रखी जा सकती है। आगे एक स्टडी डेस्क बनाएंगे, जिसमें बच्चे पढ़ाई और गेमिंग भी कर सकते हैं और साइड में एक बुक सेल्फ बनाएंगे। अंत में इस बच्चे के यूनिक स्टाइल का कमरे के नजारे को देखो।